हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Swati Sharma ENGLISH Sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज मैं आप लोगों के लिए, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैं अब आप लोगों के लिए एक बेसिक वाली सीरीज शुरू कर रही हूँ जिसमें Grammar और literature दोनों ही चीज़ करवाई जाएंगी। जिसमें बेसिक अभी मैं forms of literature, prose, poetry, fiction, non fiction, ये वाला सारा, और उसमें से अभी हम लोग Poetry का पार्ट जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। इसके साथ ही Grammar का पढ़ाने के बाद जब क्वेश्चंस का सेशन होगा तो उसमें आप लोगों को लाइव जो है आकर मैं करवाऊंगी, क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी। तो ये है हमारा एक जो है आपको ये जो सेशन हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसके अलावा ये हमारा ऐड है लाइव एक्सक्लूसिव प्रैक्टिस बैच। ये TGT, UP TGT के लिए प्रैक्टिस बैच है जिसमें मॉक टेस्ट और टारगेट टेस्ट है। मॉक टेस्ट 50 क्वेश्चंस के होते हैं, टारगेट टेस्ट जो हैं वो 125 क्वेश्चंस के, मोस्टली 125 के हैं, कुछ उससे भी ज़्यादा के हैं। तो ये टेस्ट है। उसके अलावा और नए टेस्ट भी इसमें जो है वो डल रहे हैं, जो सारा आपको मटेरियल जो है इसका टेस्ट, टारगेट टेस्ट और मॉक टेस्ट का जो है वो मतलब एक पेपर फॉर्म में जाता है, और जो टेस्ट हर हफ्ते बनते हैं वो अलग जो है वो पीडीएफ फॉर्म में दिए जाते हैं। और ये पूरा इसको हम एक्सप्लेन करवा के जो है प्रैक्टिस करवाते हैं। और ये जो है ये बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप ऐप को डाउनलोड करके वहाँ पर स्टोर में इसे देख सकते हैं। ठीक है जी। इसके बाद हमारा ये बैच है, ये वीडियो बैचेस है। ये है हमारे UP TGT, PGT और DSSSB का है और Grammar का है। और इसमें भी आपको सारे नोट्स वगैरह सारी चीज़ मिलती है। मैं आपको एक चीज़ ये बताती हूँ कि मेरे यहाँ पर जो भी students जो पढ़ाई करते हैं, मटेरियल उनको जब पढ़ते हैं तो बहुत सारा मटेरियल उनको प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें उनको जो है बहुत सा जो प्रैक्टिस है वो काफ़ी करवाई जाती है कि जैसे मान लीजिए Grammar का कोई टॉपिक पढ़ाया तो उसके बाद उनको उसके की प्रैक्टिस कराई जाती है। इसके अलावा अगर literature का कोई टॉपिक है तो उसकी प्रैक्टिस कराई जाती है। लेकिन ये प्रैक्टिस बैच अलग से इसलिए है कि भाई अगर आप जो सारी प्रैक्टिस कर ली है, ये टेस्ट पेपर्स भी उनके पास होते हैं, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस कर चुके हैं तो अब अपने और होन योर स्किल्स, उसके लिए जो है ये प्रैक्टिस बैच है। तो भाई आप, और ये सभी के लिए है, ये this practice batch is for all. और ये भी अगर आप देखना चाहें वीडियो बैचेस तो ये भी जो है आप देख सकते हैं। तो चलिए आज जो मुझे करवाना है वो क्या करवाना है ये मैं आपको बता दूं। पहले मैं दिखा दूं आप लोगों को। <clears throat> हमारी ये जो सीरीज है इसका नाम है English for All, सभी लोगों के लिए, मतलब जिनको कुछ भी नहीं आता English में उनके लिए भी। फॉर्म्स ऑफ Poetry है, epic एंड एलिजी मैंने इसमें ली है। अब आप इसको मैं बहुत आम, कोशिश तो मैं यही करूंगी कि बहुत अच्छे से आराम से एक एक व्यक्ति को मेरी बात जो है समझ में आ जाए। और जिस दिन इसका क्वेश्चन आंसर राउंड होगा, हो सकता है इसका क्वेश्चन आंसर राउंड कल ही हो, आपके पास लाइव का वो आ जाएगा, तो आप लाइव जरूर जो है ज्वाइन करें और उसके क्वेश्चंस को सॉल्व करें, जिससे आपको भी अच्छा लगे कि हाँ हम लोग ने जो पढ़ा वो हम जो है उसको सॉल्व कर पा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि इंट्रोडक्शन टू literature है, ये फॉर्म्स ऑफ Poetry है। इंट्रोडक्शन टू literature सबसे पहले देखिए कि literature को can be classified and sub classified in various forms. Literature को अगर हम डिवाइड करते हैं तो आप ये देखिए, literature को अगर हमने डिवाइड किया तो किस किस में? Drama, non fiction and prose, poetry and novel. ठीक है, ये पहले ये चार जो हैं, ये इन इन भागों में हम लोग literature को डिवाइड करते हैं। ड्रामा, पूरा literature इन्हीं चार कैटेगरीज में, इन्हीं चार जॉनराज में जो है वो आता है। जॉनरा का मतलब होता है लिखने की जो विधा होती है उसे कहते हैं। उसके बाद हम अगर आगे दें तो Poetry में क्या-क्या जो है वो होता है। Poetry में अब मैं आपको बताऊंगी पोएम होती क्या है। Poetry का किसे आप क्या समझते हो? एक लिटरेरी कॉम्पोजिशन, एक जो है जिसे कहते हैं कि एक जो काव्यात्मक रचना होती है जो एक आपके इमोशंस को बताती है by particular attention to diction, जिसमें शब्द जो होते हैं वो आपके दिल से निकलते हैं और राइम स्कीम होती भी है, कभी नहीं भी होती है। शब्दों का प्रवाह, उतार चढ़ाव होता है, इमेजरी, एक कल्प, एक कल्पना जो है वो पोएम्स में चलती है। पोएम्स को इन सभी चीजों को मिलाकर पोएम कहते हैं। अब पोएम में क्या-क्या होता है? epic होता है, मॉक epic है, सोनेट है, ओड होता है, लिरिक है, आइडिल है, पेस्टोरल्स है, एलिजी है, पेस्टोरल एलिजी है, बैलेड होता है, सेटायर होता है। यानी कि ये Poetry के प्रकार हैं जो Poetry में पढ़े जाते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे यहाँ पे, अब हम क्या चीज को कवर करेंगे? हम जो कवर करेंगे, हम कवर करेंगे पहले, सबसे पहले epic से ही शुरू करेंगे। अब epic से हम शुरू करते हैं। Epic क्या होता है? Epic, चलिए पीछे चलते हैं बहुत। Epic क्या है? Epic का मतलब होता है महाकाव्य। एक epic में क्या बताया जाता है? एक हीरो की कहानी बताई जाती है, उसके एडवेंचर्स की कहानी बताई जाती है, ये हिस्ट्री बताते हैं उस देश की। एक नैरेटिव, नैरेटिव यानी कि कहानी कहने वाली पोयम होती है। आप epic पढ़ते हैं तो कहानी कहने वाली पोयम होती है। An epic from the ancient Greek adjective word लिया गया है। Epic का मतलब होता है स्टोरी, एक पोयम, एक स्टोरी पोयम होती है, एक लंबी लॉन्ग कहानी होती है जिसमें एक सीरियस सब्जेक्ट होता है, जिसमें हीरो की डिटेल्स के बारे में बताया जाता है and events significant to a culture. और जो इसके इवेंट्स होते हैं ना, वो किस में होते हैं? सिग्निफिकेंट टू अ कल्चर और नेशन। ठीक है, तो epic की पहली क्वालिटी क्या हुई? Epic जो होती है वो नैरेटिव पोयम होती है। नैरेटिव का मतलब क्या होता है? कहानी कहती हुई पोयम होती है। ग्रीस, वो ग्रीक वर्ड से आई, इसका मतलब क्या होता है? एक कहानी कहती हुई पोयम जो एक सीरियस सब्जेक्ट पे होती है और इसमें हीरो के एडवेंचर की कहानियां होती हैं और ये कल्चर, किसी कंट्री के कल्चर को बताती है। ये हुआ आपका पहला पॉइंट। ओरल Poetry may qualify as an epic and Albert Lord and Milman Parry have argued that classical epics were fundamentally and oral. अगर हम epic को डिवाइड करें तो epic जो होता है ना वो दो तरीके का होता है। एक होता है ओरल epic ट्रेडिशनल और एक होता है लिटरेरी epic. अब ये जो ओरल epic होता है, ये epic ओरल या ट्रेडिशनल epic जो होता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक पास ओवर होता है। उसमें कुछ जो चेंजेस भी होते हैं वो उसको वो लिखे उसमें फॉर्म में नहीं होता, उसे ट्रेडिशनल epic कहते हैं। जो लिटरेरी epic होता है उसका जो पोएट होता है वो बहुत सारी सोर्सेज से उस epic को जो है लिखता है, उसे सेकेंडरी epic कहते हैं। और जो ओरल epic होता है उसे प्राइमरी epic कहते हैं। तो फिर दोबारा से समझिएगा कि जो जैसे एक हीरो की कहानी जो है वो सुनाई जा रही है, सदियों से वही कहानी चल रही है, अलग अलग जो है वो फॉर्म्स में वो कहानी मिल रही है, लेकिन वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ट्रांसफर हो रही है, तो वो कैसा है? ओरल ट्रेडिशन से, that is oral primary epic, traditional epic. जब एक पोएट कहानी जो है वो बहुत विभिन्न सोर्सेज से लेता है या खुद क्रिएट करता है और उसमें जो है वो बहुत सारे सोर्सेज से अपने मटेरियल को जो है एनरिच करता है, तो उसे क्या कहा जाता है? सेकेंडरी epic या लिटरेरी epic जो है वो कहा जाता है। अब हम अब बात करें कि जो ओरल epic होते हैं ये पोएटिक फॉर्म में ओरल epic होते हैं। ये ओरल एपिक्स, क्लासिकल एपिक्स, कितने नाम हो गए इनके? Classical epic, literary epic, oral epic या प्राइमरी एपिक्स। ये पोएटिक फॉर्म में, ओरल फॉर्म में। Epics have been read, write, written down at least since the work of epics बहुत पुराने हैं। होमर, वर्जिल, दाते, जॉन मिल्टन, इन्होंने सबने एपिक्स जो हैं वो लिखे हैं। होमर का epic है इलियड, वर्जिल ने एनियड लिखा है, और आ, जो जॉन मिल्टन का तो आप सभी को पता ही है कि that is paradise lost. ठीक है। अब दाते जो कि एक इटालियन पोएट थे, अब आप अगर यहाँ पे है कि first epics are known as primary, जो ओरल एपिक्स होते हैं उनको क्या कहा जाता है? प्राइमरी एपिक्स कहा जाता है या ओरिजिनल, क्योंकि ये कहानी पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है। इसमें हम अगर one such epic is the old English story Beowulf, सातवीं सेंचुरी की कहानी है। ब्यूवुल्फ जो है वो सब पुराना epic english में माना जाता है, uh, और ये जो है epics that attempt to imitate these like, और जो विभिन्न सोर्सेज से अपनी जो कहानी को एनरिच करते हैं, सेकेंडरी एपिक्स जैसे मिल्टन का पैराडाइज लॉस्ट एक सेकेंडरी epic है। अब एक और तरीके के होते हैं। अब अगर हम इसको शॉर्ट में लें तो हमारे epic को अगर हम यहाँ पर लें तो epic का क्या है कि भैया epic जो है, epic क्या है, मेन मेन पॉइंट्स अगर हम epic के लेते हैं तो epic क्या है, एक नैरेटिव पोएम है।
ठीक है जी, क्या बताता है? एडवेंचर्स ऑफ अ हीरो, एक हीरो के एडवेंचर्स को, एडवेंचर्स ऑफ अ हीरो। क्या बताता है? The culture of a particular nation. ठीक है, अब epic को हम डिवाइड करते हैं किसमें? Epic हो गया हमारे प्राइमरी एपिक्स जो ओरल ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं। अब होमर ने इलियड लिखा है मगर वो प्राइमरी epic है, उसके रचयिता होमर जरूर थे मगर उन्होंने जो कहानियां कही सुनी कहानियां थी उनको ही उन्होंने जॉट डाउन करा था। तो ये भले ही उस पे उनका नाम है मगर वो प्राइमरी epic है, और प्राइमरी epic इसको ही जो है ओरल ट्रेडिशन में कहा जाता है, इसी को कहा जाता है हमारा ट्रेडिशनल epic. ठीक है जी, उसके बाद हमारे epic में आता है लिटरेरी epic, जिसमें जो पोएट होता है वो बहुत सारी सोर्सेस को यूज करता है और जो है वो सेकेंडरी epic भी होता है। जैसे जो मिल्टन का पैराडाइज लॉस्ट है वो क्या है? दैट इज सेकेंडरी epic. ठीक है जी, तो ये epic का जहां तक मैंने बताया वो ये epic का एक शॉर्ट में मैंने आपको जो चीज बताई वो है। अब आप यहां देखिए, another type of epic poetry is epyllion, which is a brief narrative poem with a romantic और माइथोलॉजिकल थीम। एक और तरीके की epic poetry होती है जिसे एपिलियन कहते हैं। क्या होती है ये? Epic तो बहुत लंबे होते हैं, ये छोटी सी कहानी कहती हुई पोएम होती है जिसमें आ, एक जो है एक माइथोलॉजिकल यानी कि जो माइथोलॉजी से संबंधित होता है या रोमांटिक जो है उसकी थीम होती है, भगवान से संबंधित थीम होती है या रोमांटिक जो है वो थीम होती है। एपिलियन epic का एक टाइप है जो ब्रीफ नैरेटिव पोएम होती है जिसकी थीम जो होती है वो क्या होती है? रोमांटिक या माइथोलॉजिकल थीम जो है वो होती है। The term which means little epic, epyllion का मतलब क्या होता है? लिटिल epic. ये नाइनटीन्थ सेंचुरी में आए थे। ये it refers primarily to the erudite shorter hexameter poems of the Hellenistic period. ये अब ये लाइन जो है ये छो, छोटा epic जो है उसे कहते हैं एपिलियन। ये पढ़े लिखों के लिए था, शॉर्टर हेक्स, हेक्सामीटर पोएम्स हुआ करती थी और ये जो है नाइनटीन सेंचुरी में आया था, हेलेनिस्टिक यानी कि ग्रीक पीरियड को दिखाते हुए।
And in to a lesser degree, the term includes some poems of the English Renaissance, particularly, particularly those influenced by Ovid. अब ये जो है and the similar work composed at Rome from the age of the Neoterics at, और ये इन पोएम्स में ना इंग्लिश रेनेसांस की कुछ पोएम्स को भी हम लेते हैं। तो बेसिकली भाई epic हुआ लंबी पोएम, लंबी पोएम जो है, अब जो छोटा epic होता है मिनी epic या लिटिल epic, उसको क्या कहा जाता है, एपिलियन। नाइनटीन सेंचुरी में आया था और इसकी जो थीम होती थी वो रोमांटिक या माइथोलॉजिकल थीम होती थी। अच्छा, इसका जो बहुत फेमस एग्जाम्पल है वो है कैटुलस 64। एपिलियन का एग्जाम्पल है कैटुलस 64। अब in the east the most famous works of epic poetry, अब हमारे जो ईस्ट की तरफ जो एपिक्स हैं वो कौन से हैं, रामायण है, महाभारत है और ओडिसी, इलियड जो होमर के हैं। और वेस्टर्न कैनन में fulfilling the same function of the western world, हमारे हैं रामायण, महाभारत, इलियड, ओडिसी जो है वो वेस्टर्न वर्ल्ड के। तो यहाँ तक अगर हम इन्हें एक बार उसको समाप्त करें तो अगर हम ये करें कि जो शॉर्ट epic होता है, जो शॉर्ट epic है उसको क्या बोलते हैं, एपिलियन, ठीक है जी। और जो है ये इसकी जो थीम होती है वो या तो माइथोलॉजिकल होती है या जो होती है वो कौन सी होती है, रोमांटिक। इसे ब्रीफ epic कहते हैं। नाइनटीन सेंचुरी में ये आया था और ये जो है ये बेसिकली इसमें इंग्लिश, वैसे तो ये नाइनटीन सेंचुरी में आया था, लेकिन फिर हम ये कहें कि भाई इसमें कैसे जो ये टर्म है ये नाइनटीन लिटिल एपिलियन नाइनटीन सेंचुरी में आया था, टर्म जो है वो नाइनटीन सेंचुरी में आया था, लेकिन इंग्लिश रेनेसांस की कुछ पोएम्स भी इसमें रखी जाती हैं। ये है कहने का। अब आप सोच रहे होंगे कि जब एपिलियन जो वर्ड ही है वो नाइनटीन सेंचुरी में आया तो फिर ये कैसे हो गया, तो ये जो है ये वर्ड नाइनटीन सेंचुरी में आया तो उसमें कैटेगराइज करने के लिए लिटिल epic में, अ, जो है इंग्लिश रेनेसांस की कुछ पोएम्स को रखा गया। ये कैटुलस 64 इसका एग्जाम्पल है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे लेते हैं, हमारा ये है नेक्स्ट है मॉक epic. अब ये तो वो epic, secondary epic, primary epic, तो जैसे मैंने आपको समझाया कि प्राइमरी एपिक्स क्या होते हैं, सेकेंडरी। अच्छा, epic की एक विशेषता ये होती है कि epic जो होते थे वो 24 बुक्स में लिखे जाते थे। Epics were written in 24 books, तो 24 बुक्स में लिखे जाते थे। लेकिन जो वर्जिल का है एनियड वो 12 बुक्स में है, मिल्टन का पैराडाइज लॉस्ट भी 12 बुक्स में है। तो अब ये देखिए यहाँ पर जो ये 12 बुक्स वाले भी हैं। इसके अलावा जो स्पेंसर का फेरी क्वीन है वो तो 6 ही बुक्स में है, वो, वो भी epic है, मगर वो ही कुड नॉट कंप्लीट इट, वो उसे कंप्लीट नहीं कर पाए। अब अगर मैं आपसे इसी पे बेस्ड अगर क्वेश्चंस पूछूँगी तो आप लोग मुझे इसके बहुत अच्छे से जवाब जो है वो दे देंगे। अगर आप कहेंगे तो मैं क्वेश्चंस भी आप लोगों से, मतलब मैं वैसे तो मैं ये सोच रही हूँ कि, अ, जो है आपको ऑनलाइन ही क्वेश्चंस पूछ लूँ, मगर फिर भी जो है फिर भी एक बार पूछने में कोई दिक्कत नहीं है तो मैं पूछ सकती हूँ।
अब होता क्या है ना, मेरे टाइम पे मेरे पास मुझे अपनी जिस बुक में तो मुझे क्वेश्चन वोश्चन पूछने होते हैं वो मिलती नहीं है, <laughs> तो मुझे जो है मुझे ढूँढने में वो हो जाती है। चलिए तब तक मैं पढ़ा देती हूँ। अब मैं आगे बढ़ती हूँ, मॉक एपिक्स जो है वो बताती हूँ आपको। A poem which deals with slight and trivial subjects but employs the elevated and dignified conventions. अब इस लाइन को समझिएगा, एक पोएम जिसमें बहुत ही स्लाइट यानी कि एक ऐसा एक बहुत ही, अ, जिसे कहना चाहिए तुच्छ सब्जेक्ट को लिया जाता है, लेकिन जो लिखने की शैली होती है एलिवेटेड, बहुत बढ़ा चढ़ा के वो शैली यूज की जाती है, और जो लिखने की शैली जो है वो वही epic को फॉलो करती है, ग्रीक एपिक्स को फॉलो करती है। तो सब्जेक्ट बहुत ट्रिवियल होता है लेकिन शैली बहुत बढ़ा चढ़ा के जो है वही, अ, जो है क्लासिक्स को फॉलो करती हुई होती है, उसे क्या कहते हैं, मॉक epic कहते हैं। Such a poem becomes a satire, a mockery. ऐसी पोएम क्या बन जाती है, वो व्यंग होती है, वो मजाक उड़ाती हुई होती है, बर्लेस्क होती है, यानी कि मजाक उड़ाती हुई होती है, और वो जो है ना जो चीज दिखा रही है एक छोटी सी चीज का जो है बहुत एलिवेटेड स्टाइल में दिखाया जाता है। पोप का है the rape of the lock, उन्होंने पोप नियो क्लासिकल एज को बिलोंग करते थे। पोप ने उसमें जो पो-, लिखी है पोएम जो लिखी है उसमें उन्होंने बताया कि कैसे दो परिवारों के बीच में एक lock, rape of the lock मतलब होता है इंसल्ट, लॉक मतलब होता है बाल की लट, कि एक बाल की लट के कटने पर किस तरीके से दो परिवारों में घमासान हो गया, वो उन्होंने उस पर दिखाया। उस समय की सोसाइटी पर उन्होंने व्यंग जो है वो किया है रेप ऑफ द लॉक में। इसमें पूरा प्रॉपर इन्वोकेशन जो किया जाता है वो म्यूज को इन्वोक किया जाता है जैसे एपिक्स में किया जाता है। इसके कैरेक्टरिस्टिक कन्वेंशंस क्या होते हैं, इन्वोकेशंस, म्यूज को कविता की देवी को कहा जाता है, इसमें भी कविता की देवी को इन्वोक किया जाता है। एपिक सिमिलीज, एपिक सिमिलीज बहुत लंबी लंबी एक एक पेज की सिमिलीज होती हैं, उनको यूज किया जाता है। एंड एलिवेटेड लैंग्वेज, और लैंग्वेज कैसी होती है, स्टाइल जो होता है बहुत ही इन्फ्लेटेड स्टाइल को यूज, यानी कि बहुत ही बढ़ा चढ़ा के बहुत ही पॉम्पस स्टाइल को यूज किया जाता है। बैटल्स होती हैं, सुपर नेचुरल एलिमेंट होते हैं, भाई जैसे देव, देवता जो है वो एपिक्स में आते हैं, इसमें भी होते हैं, वो बात अलग है, इसमें फेरीज और, अ, जो एंजल्स दिखाए जाते हैं। और ट्रिवियल सब्जेक्ट रिडिक्यूलस, मजाक उड़ाने वाला बन जाता है। A few well known examples are Alexander Pope का है rape of the lock, Jonathan Swift का है battle of the books, Pope का है डंसियार्ड, चौसर का the Nun's Priest's Tale and Boileau's Lutrin. ये हालांकि, अ, जो है ये, अ, एप-, मॉक epic के तौर पे नहीं है, एक शॉर्ट स्टोरी की तरह है। वैसे बेसिकली जोनाथन स्विफ्ट का battle of the books, Pope का डंसियार्ड, ये जो है ये एक मॉक epic जो है वो है जो व्यंग करते हुए होते हैं। तो ये यहाँ तक हुआ कि जो व्यंग करते हुए, और मैंने आपको यहाँ तक जो है बताया। अब मैं इसके बाद आपको नेक्स्ट टर्म जो है वो एलिजी के बताऊंगी। अगर हम इसको एक बार क्विक रिवीजन करें तो epic के बारे में हमारा जो क्विक रिवीजन होगा, मैं अब भी किताब ढूंढ रही हूँ कि मुझे मिल जाए तो मैं क्वेश्चंस आप लोगों से पूछ लूँ, लेकिन मुझे किताब जो है वो मिल नहीं रही है। टाइम पे कभी कोई चीज़ मिलती नहीं है एक्चुअली। चलो फिर भी वो तो ना मिली, एक और दूसरी किताब मिल गई।
अब उसी में से ये देख लेती हूँ, क्वेश्चंस होंगे तो मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी। <clears throat> चलिए मिल गए, कुछ तो क्वेश्चंस हैं इसमें। अब हमारा पहला क्वेश्चन है कि the Mahabharata and the Ramayana are novels, stories, ballads, epics. तो आपको सबको पता है ये ईस्ट के एपिक्स हैं, ये एपिक्स हैं। और ये अच्छा, अब मैं आपसे पूछती हूँ, जैसे हम epic को अगर क्विक रिवीजन करें तो एपिक्स में क्या है? एपिक्स कितने टाइप्स के होते हैं? दो तरीके के, ओरल लिटरेरी, ओरल या ट्रेडिशनल एपिक्स और प्राइम, जिन्हें प्राइमरी एपिक्स भी कहा जाता है, और दूसरे होते हैं लिटरेरी या सेकेंडरी एपिक्स। जो एपिक्स होते हैं उनको लिखने का, अ, लिखे जाते थे, वो कितनी बुक्स में लिखे जाते थे? बिल्कुल सही, 24 बुक्स में लिखे जाते थे। लेकिन, अ, एनियड जो है वो 12 बुक्स में है, तो, अ, पैराडाइज लॉस्ट भी जो है वो 12 बुक्स में है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, सेकेंडरी epic को, क्वेश्चन ये है, secondary epic is also known as literary epic, novel, ballad, filmy epic. तो आपको पता है सेकेंडरी epic जाना जाता है ए लिटरेरी epic के नाम से। Now the next question is, which is, which of these is an Anglo-Saxon epic? Beowulf, Paradise Lost, King Arthur, Fairy Queen. तो अब Beowulf जो है वो एक Anglo-Saxon जो है वो epic है। ठीक है, epic क्या बताते हैं? Adventures of a, adventures of a hero, history बताते हैं उस नेशन की। और जो ब्रीफ एपिक्स होते हैं, जो लिटिल एपिक्स होते हैं, एपिलियन जिन्हें कहा जाता है। तो यहां तक। और मॉक epic क्या होते हैं? जो मजाक उड़ाते हुए होते हैं, उनकी जो, जो जो, सब्जेक्ट होता है वो बहुत ट्रिवियल होता है, मगर लिखने का तरीका वही होता है जो epic होता है। Epic सिमिलीज, epic सिमिलीज अब आपके दिमाग में आएगा epic सिमिली क्या होती है? तो epic में यूज करी जाने वाली सिमिली, सिमिली वो होती है जो दो डिसिमिलर थिंग्स को कंपेयर करते हैं, जिनमें कुछ ना कुछ समानता होती है। लेकिन epic सिमिलीज बहुत बड़ी बड़ी सिमिलीज होती हैं, एक पेज तक चलती हैं, वो कंपैरिजन जो है वो चलते रहते हैं, उन्हें epic सिमिली जो है वो कहा जाता है। एलिवेटेड स्टाइल, स्टाइल बहुत ही इन्फ्लेटेड होता है, बहुत शब्दों का चयन जो है वो बहुत ही बढ़ा चढ़ा के किया जाता है। ये हुआ हमारा epic. अब चलिए बात करते हैं एलिजी। एलिजी क्या होती है? एलिजी जो है वो एक लेमेंट, एक विलाप करने वाली पोयम होती है, एक सोच परक पोयम होती है। वो किसी की मृत्यु पर लिखी जाती है या कोई ऐसे ही गंभीर इवेंट पर। Although an elegy may appear as a discrete section in a larger work, ये एक, एक discrete section, एक अलग से भी हम उसको ले सकते हैं।
और इट इज़ यूजुअली, या, या एक बहुत बड़े वर्क में एक छोटा सा पार्ट भी हो सकता है, जैसे ब्यूवुल्फ के, अ, में के फ्यूनरल पर एक पोएम कही गई तो वो एक epic में एलिजी हो गई, या ये एक सेपरेट वर्क भी हो सकता है जैसे लिसिडस है। A famous example is Thomas Gray's elegy written in a country churchyard. ये elegy written in a country churchyard जो है ये एक इम्पर्सनल एलिजी है। पर्सनल एलिजी होती है, इम्पर्सनल, ये इम्पर्सनल एलिजी है। इसमें उन्होंने जो जनरल पीपल के लॉट पर, यानी कि जनरल लोगों के ऊपर उन्होंने सोचा है, उनके बारे में वो सोच रहे हैं कि जो एक साधारण लोग जो बिना किसी, अ, जो है दुनिया से विदा हो गए, जिनकी कब्र भी कच्ची है, उनकी मृत्यु पे, उनकी मृत्यु के उपरांत उनकी कब्रों के साथ होने वाले, अ, अपमान के ऊपर वो अपनी दुख जो है वो व्यक्त कर रहे हैं। तो वो एक जनरल पब्लिक, जनरल ह्यूमैनिटी के लिए, जनरल ह्यूमन काइंड के लिए वो जो है एक एक, अ, लेमेंटेशन सॉन्ग है। पर्सनल एलिजी होती है जब आपका कोई निकटतम स-, जो है व्यक्ति की मृत्यु होती है, उस पे जो विलाप सॉन्ग लिखा जाता है, that is personal elegy. Impersonal एक जनरल सेंस में लिखी जाती है, तो ये एक इम्पर्सनल एलिजी है। 32 स्टैंजाज इसमें है, ruminate upon the passing of time, कि वो इसमें सोच रहे हैं कि भाई कैसे लोग जो है वो, वो चले गए, उनकी याद में तो पक्के जो है कब्र भी नहीं बनवाई जा सकी। कैन स्टोरीड अर्न, ये उसी की लाइन है, और animated bust back to its mansion call the fleeting. भाई ये ग्रेवयार्ड स्कूल ऑफ Poetry को बिलोंग करते थे ग्रे, तो ला-, इनकी जो भाषा है वो भी ऐसी है कि स्टोरीड अर्न, कि अगर हम एक अस्थि कलश बनाएँ जिसपे उनकी कहानी लिखी हो, एनिमेटेड बस्ट, अगर हम उनका जो है एक, अ, एक स्टैचू बनाएँ, back to its mansion, mansion मतलब शरीर, तो क्या इस शरीर में फ्लीटिंग ब्रेथ, वो जो आत्मा चली गई है वो वापस आ जाएगी? Can honour's voice provoke the silent dust, कि अगर हम उनके सम्मान में कुछ कहें तो प्रोवोक द साइलेंट डस्ट, जो आज ये मिट्टी बिल्कुल शांत पड़ी हुई है तो क्या ये उठ के जीवंत हो जाएगी? और फ्लैटरी, और अगर हम कुछ, अ, जो है फ्लैटरी करें, कुछ, अ, जो है उनको, अ, उनकी चापलूसी करें, तो क्या soothe the dull cold ear of death, तो क्या ये मृत्यु के ठंडे कानों को सुनाई देगा? कहने का मतलब ये है कि मृत्यु के उपरांत आप किसी भी व्यक्ति की कितनी भी तारीफ करो, वो जिंदगी में वापस नहीं आएगा। Perhaps in this neglected spot is laid, neglected spot की कच्ची कब्रें हैं जिसमें लोग लेटे हुए हैं। Some heart once pregnant with celestial fire, हो सकता है इनमें से भी कुछ लोग ऐसे हों जो बहुत योग्य थे मगर गरीबी की वजह से उन्हें इस योग्यता को बाहर लाने का मौका नहीं मिला।
Hands that the rod of empire might have swayed or wake to ecstasy the living. इनमें भी हो सकता है कुछ ऐसे लोग हों जो रूल कर सकते हों या म्यूजिक की जो है धुन निकाल सकते हों, मगर गरीबी की वजह से ऐसा सब हो ना पाया। तो अगर हम एलिजी को अगर रिवाइज करें तो क्या है, एक एलिजी जो होती है a song of lamentation. Personal elegy, जब किसी अपने मृत्यु, किसी की मृत्यु पर जो सॉन्ग लिखा जाता है पर्सनल एलिजी, एक जनरल पब्लिक के लिए लिखा जाता है तो impersonal. Elegy written in a country churchyard एक इम्पर्सनल एलिजी है, ठीक है जी। अब एलिजी के बाद हम बात करते हैं पेस्टोरल एलिजी। ये एलिजी का एक और प्रकार है। इसमें जो इंपॉर्टेंट होता है इंग्लिश लिटरेरी हिस्ट्री में क्या इंपॉर्टेंट है, the pastoral elegy whose highlights include, भाई पेस्टोरल एलिजी का मतलब होता है कि जो पोएट होता है वो एक शेफर्ड के रूप में एक साथी शेफर्ड यानी कि गडरिए की मृत्यु पर विलाप करता है। जॉन मिल्टन की जो लिसिडस है और शेले की जो एडोनिस है, ये पेस्टोरल एलिजीज के एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि लिसिडस में मिल्टन अपने फ्रेंड की मृत्यु पर विलाप कर रहे हैं उसको एक शेफर्ड मान के, और जो है शेले जो है वो कीट्स की मृत्यु पर लिखी है तो वो एक पेस्टोरल एलिजी है। Pastoral elegies combine pastoral themes, इसमें थीम जो होती है वो ग्रामीण थीम होती है। पेस्टोरल मतलब रूरल एरिया, ग्रामीण परिवेश उसमें दिखाया जाता है। और नेचर डेटीज यानी कि उसमें जो देवी देवता दिखाए जाते हैं। सीजनल वेजिटेशन विद मेमोराइजेशन, इसमें सीजनल जो उस समय वहां पे उगती है वो फूल पत्तियों का वर्णन किया जाता है, और साथ ही साथ इसमें किसी अपने निकटतम संबंधी की मृत्यु पर विलाप किया जाता है। तो अगर हम एलिजी के बात करें, मैं आप एलिजी के भी क्वेश्चंस पूछ लेती हूँ, बाकी तो मैं आपसे ऑनलाइन उसमें पूछूंगी, अब एलिजी के भी पूछ लेती हूँ। चलो मिल गए मुझे एलिजी के भी क्वेश्चन मिल गए हैं, तो चलिए मैं आपसे अब एलिजी के क्वेश्चन पूछती हूँ। एक क्वेश्चन इसमें ये है, which kind of poetry has ubi sunt motif, the formula of where are they. एक इसे कहते हैं ubi sunt motif, ये एक टर्म है जिसका मतलब होता है, ये एलिजी के लिए यूज करते हैं, वेयर आर दे, इसका है मीनिंग है वेयर आर दे, कहाँ चले गए वो लोग। तो यूबिसेंट मोटिफ वाली जो है, यूबिसेंट मोटिफ किस में देखने को मिलता है, which kind of poetry has something where are they, the formula.
That is for lamenting the past. तो इसका आंसर है लिरिक, एलिजी, बैलेड या epic. तो इसका सही आंसर है वेयर आर दे, कहाँ चले गए वो लोग, तो इसका आंसर है elegy. Lycidas, Thyrsis and Adonais are dramatic romances, B comedies, C pastoral elegies या डी सॉनेट्स। तो ये हैं पेस्टोरल एलिजीज। पेस्टोरल एलिजी में और एलिजी में क्या अंतर होता है कि पेस्टोरल एलिजी में पोएट जो होता है वो गडरिये की भूमिका में साथी गडरिये की मृत्यु पर विलाप करता है। Now which poet has written an elegy in the memory of W B Yeats? Eliot, Yeats himself, W H Auden, none of these. तो इसका आंसर है डब्ल्यू एच ऑडन। चलिए, ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने अभी आपसे पूछे, बाकी तो काफी सारे क्वेश्चंस रहते हैं। अगर आपको मेरी ये बात समझ में आई तो दिस, ये बहुत ही बेसिक सी चीजें जो है मैंने इसमें बताई हैं, और अब मैं इसका जो है वो आप लोगों को, अ, क्वेश्चंस करवाने के लिए लाइव आऊंगी। ठीक है जी, तो आई होप कि ये सेशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। बहुत अच्छा सेशन है और मिलते हैं नेक्स्ट, अ, लाइव सेशन में।